असलाम और अलेकूम कैसे हो मेरे भाईयों और दोस्तों कैसा दिन गुदरा आप लोगं का माशाला आज मुस्तम अच्छा वह बादेलाइम हुआ है तो मैंने सोच है आज आप लोगं को अपने तो लोकर की थोड़ी सी सैर कर वा दूंद तलोकर गौं कैसा है थोड़ा बहुत उसके बारे में एक साइड पर जा रहे है तो उस साइड पर जागना तलोकर का जो सीन फीन है वो आपको दिखाते हैं चलें देखते हैं आगे यह देखें जी माशालला तलोकर की केते अभी तो गंदम की किटाई हो चुकी है तो अभी ये बिल्कुल खाली खाली नजर आ रहा है पहले बिल्कुल फुल ठीकेज ये जिससे कर मैं खड़ा हूँ न ये इस तरफ पहले सारी खेत हुआ करते थे ये जो मकान बने हुए सामने माशालला ये सामने इतना प्यारा मकान क बचाने के लिए पड़ा करें बिसम लाही माशालला अला कुवाता इल्ला बिल्ला अल्ला पाक सबको अपनी उफ्जमान में रखे ये घर बना हुए है जी माशालला और ये बन रहा है साथ अभी ये किसी की हो रही है देखें अभी हम जा रहे हैं उस रस्ते आगे मैं आप लेकिन उस टाइम यो था हम जब छुटी वहती सी नेक्स तिन तो हम शाम के टाइम यहां से अपनी नानों के घर जाया करते से सारे चल गे वो रस्ता भी आपको दिखाता हूं और मेरे बाई भी देखेंगे उनको भी याद आएगा इगा इन्शालला ताला चलें आगे चल कि आपको दिखाता हूं अब मुझे बहुत जरूरत है मुबायल का स्टैंड हो मोटर साइकल पर तो इजी दिया बार और वीडियो बन करनी पड़ती है मिशाला वो भी लेते हैं एक दो दिन में कि यह वो रस्ता है आ रहा आगे आके और यह इदर से धर जाता है यह आगे साथ यह बागव करद हा था सारा अब यह कट गया गया घर बंड गये तो अब आती बहुत बढ़गी है यह कि यह रस्ता सहम नारों के घर बागी भी लेकिन बड़े मामू का जिखर ना असा हो ली सकता अ बहुत प्यार करते थे हमसर बहुत कम यह से लोग देखें जो बच्चों पर इस सखती भी लेकिन प्यार भी हद द्रजय का तो अपनी बारगा सभगा tes अपने पास बार बारगास में पी पाथ up Nrika बहुत से लोग हैं जो गर दुनिया से चले जाएं तो उनकी कम ही पूरी नहीं और शक्ती जैसे ही वह मेरे मामों से तो आईए चलते हैं आज उनकी कबर पर जाकर द्वा भी करते हैं चलते हैं देखें जी शहरे खामोशा कैसी कैसी शक्सियात दफन होई यह यह पांड़क का कबरुस्तान है यहां पे हरीपुर के तमाम जो शहर के माले हैं उनकी मेरीते भी यह ही दफन है और यह रही जी मेरे मामों की आखरी यह रहुगा है अल्ला पाक इनको जन्नत में आला मकाम अताब फर्माए और यह इनके पीछे मेरे मामों अपने वालत साब की कदमों में दफन है यह मेरे नाना नाना को तो मैंने देखा नहीं है लेकिन सब कहते थे कि जो मेरे मामों की खुछ खुसियात थी वो नाना से डाप्ट होई थी और अल्ला पाक ने उनको उनके कदमों में और उनकी मौत भी वैसे हुई जैसे मेरे नाना की हुई थी हाई वो दिन वापस नहीं आ सकते हम इनके दूआ कर सकते हैं सब को हमें एक दिन आना है या नहीं यहां तो अल्ला पाक हमारे गुना माफ करे और हमें हदायत के रस्ते बेचले हुआ कर समय दोट resolving कर सकते हैं